गाइस आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं हम लोग प्रैक्टिस सेट जो कि मैंने आप लोगों के लिए बनाया है। तो इसको जल्दी से मैं ड्रैग कर लेता हूँ अपने इस ब्राउज़र में, या कोई भी पीडीएफ व्यूअर यूज़ कर लो यार, मुझे तो सबसे सही पीडीएफ व्यूअर ब्राउज़र ही लगता है। तो चैप्टर टू के प्रैक्टिस सेट में कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि देखेंगे यहाँ पर, और उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे। पहले ही अनाउंस कर देता हूँ आप लोगों को कि जो तीसरा चैप्टर है वो स्ट्रिंग्स है, ठीक है, पहले ही बता देता हूँ। तो कोई ये मूवी नहीं है जो स्पॉइलर अलर्ट देना ज़रूरी है। तो ये बारहवां वीडियो है हमारा, और यहाँ पर मैं लिख दूंगा प्रैक्टिस सेट चैप्टर टू का, ठीक है। प्रैक्टिस सेट टू लिख देता हूँ यहाँ पर, और एक क्लास बन जाएगी। इसमें मैं एक मेन मेथड बना लूँगा, और उसके बाद थोड़ा जूम इन भी कर लेता हूँ, उसको बंद कर देता हूँ। पहला क्वेश्चन देखो क्या है, कह रहा है कि what is the result of the following expression. एक फ्लोट है ए इज इक्वल टू, तो हम लोग इसको कैसे इवैल्यूएट करेंगे, seven divided by four multiply by nine divided by two है। सबसे पहले ये डिवाइड आएगा, फिर स्टार आएगा, फिर इसके बाद डिवाइड आएगा। क्यों हुआ ऐसा? एसोसिएटिविटी ऑफ ऑपरेटर्स। अगर आप लोगों को चैप्टर टू याद है तो हमने वहाँ पर देखा था कि यहाँ पर बॉडमास वगैरह का खेल कुछ नहीं चलता है, सिर्फ एसोसिएटिविटी का खेल चलता है। स्टार और स्लैश जो है उसकी प्रेसिडेंस सेम होती है, एसोसिएटिविटी जो होती है वो लेफ्ट टू राइट होती है। अब क्योंकि इस एक्सप्रेशन में मौजूदा सारे ऑपरेटर्स की प्रेसिडेंस सेम है, इसलिए मुझे एसोसिएटिविटी का खेल खेलना पड़ेगा। तो मैं एसोसिएटिविटी का खेल खेलते हुए सबसे पहले स्लैश को इवैल्यूएट करूंगा, फिर स्टार को इवैल्यूएट करूंगा। स्लैश को जब मैं इवैल्यूएट करूंगा तो सेवन डिवाइडेड बाय फोर की कोई वैल्यू आएगी, वो मल्टीप्लाई होगी नाइन से और वो डिवाइड होगी टू से। तो अगर मैं लिखूँ सेवन डिवाइडेड बाय फोर तो क्या होगा, वन पॉइंट सेवन फाइव आ गया। One point seven five multiply by nine करूँगा तो क्या आ गया, फिफ्टीन पॉइंट सेवन फाइव आ गया। फिर इसको आधा कर दूंगा, डिवाइड बाय टू करूंगा इसको फिफ्टीन पॉइंट सेवन फाइव को, तो क्या हुआ, सेवन पॉइंट एट सेवन फाइव आ गया। तो सेवन पॉइंट एट सेवन फाइव होगी इसकी वैल्यू, ठीक है। लेकिन यार हम लोग जावा में इसको साउट करके भी देख लेते हैं। तो मैं यहाँ पर क्या लिखूंगा, जैसे मेरा क्वेश्चन कह रहा है float A is equal to, मैं float A is equal to लिखूंगा seven by four star nine by two, seven by four star nine by two. अगर मैं इसको मैथमेटिकली कैलकुलेट करूं तो मैं किसी ऐसे आंसर में अराइव कर जाऊंगा जो कि कुछ ऐसा दिखेगा, सेवन पॉइंट एट सेवन फाइव। क्या जावा में भी यही दिखेगा? अगर मैं आप लोगों को बताऊं कि ये एक इंटीजर में वैल्यूएट होगा और गलत आंसर आपको देगा, मैं यहाँ पर इसको रन करके आप लोगों को दिखाई देता हूँ। ये इवैल्यूएट होगा फोर में, मैंने इसको प्रिंट नहीं किया सॉरी, और फोर में क्यों वैल्यूएट होगा ये भी आपको बताऊंगा, और मैंने इतनी जल्दी कैसे बता दिया ये भी आपको बताऊंगा। देखो ये फोर में वैल्यूएट हुआ, मैंने इतनी जल्दी कैसे बताया आपको, सेवन डिवाइडेड बाय फोर जो है वो वन होगा, क्योंकि ये दोनों ही इंटीजर है। दो इंटीजर के बीच में अरिथमेटिक ऑपरेशन होता है तो क्या रिजल्ट होता है, इंटीजर होता है। फिर स्टार नाइन होगा, उस इंटीजर का नौ से होगा तो नौ आएगी वैल्यू, फिर nine by two four point five होगा, लेकिन ये एक इंटीजर है नौ और दो इंटीजर है तो इंटीजर में रिजल्ट करेंगे जो कि चार होगा। फिर वो फ्लोट ए में जब जाएगा तो 4.0 बन जाएगा और आपको 4.0 यानी कि गलत वैल्यू दिखाई देगी, ठीक है। तो इसकी मैथमेटिकल वैल्यू आपको दिखाई नहीं देगी। अगर मैं यहाँ पर पॉइंट ज़ीरो एफ कर दूँ और यहाँ पे पॉइंट ज़ीरो एफ कर दूँ, तब ये बात, ये अलग कहानी होगी, क्योंकि ये पूरा एक फ्लोटिंग पॉइंट होगा। फिर उसके बाद इसको मैं नाइन से मल्टीप्लाई करूंगा, वो एक फ्लोटिंग पॉइंट नंबर होगा, floating point by floating point एक फ्लोटिंग पॉइंट नंबर होगा। इसलिए मुझे ये जो इसकी वैल्यू है ना यहाँ पर जो मैंने अभी निकाली है seven point eight seven five वो आएगी, ठीक है। तो इसको रन करूँगा, seven point eight seven five मेरे पास आ जाना चाहिए, एंड यस seven point eight seven five यहाँ पर आ गई है। हा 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 हा, आप लोगों को लगा होगा बड़ा आसान सवाल है ये, क्या टाइम पास करा रहे हो यार, इतना आसान सवाल। नहीं भाई, ये टाइम पास नहीं है। यहाँ पे एक एक मिनट की वैल्यू, एक एक सेकंड की वैल्यू की जाती है आपके, तो ये टाइम पास क्वेश्चन तो बिल्कुल भी नहीं है। I hope कि आप समझ गए होंगे इस कॉन्सेप्ट को। और मैं यहाँ पर आप लोगों को बताता हूँ, नब्बे क्या नब्बे नहीं तो सत्तर प्रतिशत लोगों ने यहाँ पर गलत जवाब दिया होगा इसका, ठीक है। तो अब आप लोगों ने एक बार ठोकर खा ली, तो अब आपको कोई भी इस तरह का सवाल देगा तो आप गलती नहीं करेंगे, ठीक है। Write a Java program to encrypt a grade by adding eight to it. तो मान लो कि मैं अपने दोस्त को रिजल्ट जब अनाउंस होता है तब अपनी ग्रेड बताना चाहता हूँ, लेकिन मेरे पापा सामने उस टाइम पे बैठे होंगे, तो मैं चाहता हूँ कि मेरे पापा को पता ना चले कि ग्रेड क्या है और मेरे बाजू में बैठे हुए दोस्त को मैं ग्रेड बता भी दूँ। तो मैं क्या करूँगा, उस ग्रेड में एट ऐड करके और एक जावा प्रोग्राम भेज दूंगा अपने दोस्त को। आपको थोड़ा अटपटा सा लगेगा ये, बट let us assume, ठीक है, ताकि वो उसको फिर एट घटाकर, उसमें से एट घटाकर वो क्या करे कि जो ग्रेड है वो निकाल ले, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, सिर्फ ग्रेड जो होगा उसमें आठ ऐड करेंगे, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पर मैं यहाँ पर इसको रिनेम करता हूँ सबसे पहले तो राइट क्लिक रीफैक्टर, रीफैक्टर कहाँ है, रीफैक्टर में मैं इसको लिख दूंगा प्रॉब्लम नंबर वन, ठीक है, पी आर ज़ीरो वन लिख दूंगा इसको। फिर मैं इसके बाद पी आर ज़ीरो टू नाम से एक बनाऊंगा, ठीक है। तो मैं इसको वापस से रिनेम करूँगा, पता है थोड़ा बोरिंग काम कर रहा हूँ मैं। यहाँ पर एक नई क्लास बनाता हूँ जावा की, जल्दी से पेस्ट करता हूँ, P R zero two, shift enter, main enter, control scroll, project zoom in, कर लिए सारे काम। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, लिखूँगा char grade is equal to, मान लो आपकी ग्रेड बी आई, ठीक है। आप क्या करना चाहोगे, अगर आपकी ग्रेड बी आई है तो आप, तो अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि इसमें आठ जोड़ूंगा, ठीक है। तो मैं लिखूंगा grade is equal to grade plus eight. लेकिन जैसे ही मैं ऐसा काम करूँगा तो मुझे एक दिक्कत आएगी। फाइनली जो रिजल्टेंट एक्सप्रेशन होगा वो क्या होगा, वो एक इंटीजर होगा। कैसे, आप आ जाओ चैप्टर टू में, मैंने यहाँ पर बताया आपको कि आप कैर और इंटीजर में कोई भी अरिथमेटिक एक्सप्रेशन करवाते हो तो वो एक इंटीजर रिटर्न करता है। तो इस प्रॉब्लम को हम लोग सॉल्व करते हैं टाइप कास्टिंग करके। तो ये जो भी वैल्यू आएगी इसको मैं एक कैरेक्टर में कन्वर्ट कर दूंगा। मैं कहूँगा ये जो रिजल्टेंट वैल्यू है इसको मुझे एक कैरेक्टर के रूप में चाहिए, ठीक है। तो मैंने grade is equal to grade plus eight कर दिया। अब मैं अगर साउट लिखूंगा यहाँ पर और मैं लिखूंगा यहाँ पर ग्रेड तो आप लोग देखो यहाँ पर जैसे ही मैंने साउट ग्रेड लिखा है यहाँ पर जे आ गई ग्रेड, जो कि कोई ग्रेड ही नहीं होती है, तो जे लगेगा जे क्या ग्रेड है। लेकिन जब मैं डिक्रिप्ट करूँगा इसी ग्रेड को तो आप लोग देखो मैं लिखूंगा साउट। सबसे पहले मैं क्या करूँगा, कैर में से घटा लूँगा, जो काम मैंने यहाँ पर किया प्लस में वो काम मैं माइनस लगा के कर दूंगा। और उप्स, मुझे ग्रेड को प्रिंट करना था यार, कैर को क्यों कर रहा हूँ मैं। रन करूँगा इसको और ये देखो जो ग्रेड थी मेरी वही मुझे शो हो रही है। तो मैंने यहाँ पर क्या किया, कास्ट किया पहले इसको कैर में और उसमें आठ जोड़ा, और उसके बाद मैंने डिक्रिप्ट करने के लिए इसमें से आठ घटाया, और दोनों ही केसेस में मैंने टाइप कास्टिंग इसकी कर दी एक दूसरे डेटा टाइप में। तो आप दूसरे डेटा टाइप में फोर्सफुली कास्ट करवा सकते हो किसी भी एक वेरिएबल को इस तरह से। एंड I hope कि आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ गई होगी। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है use comparison operators to find whether a given number is greater than a user entered number और नॉट। तो इसको आप लोग इस तरह से सॉल्व करोगे। आप सबसे पहले यूज़र से एक नंबर लोगे, और वो आप किस तरह से लोगे, मैं यहाँ पर एक नई फाइल बना लेता हूँ, ठीक है, C W H underscore twelve underscore P S practice set two का प्रॉब्लम नंबर थ्री, ठीक है, और शिफ्ट एंटर मेन और कंट्रोल स्क्रॉल से जूम। और बहुत सारे लोग बात के वीडियोस में पूछ रहे हैं कंट्रोल स्क्रॉल से जूम कैसे हो रहा है, क्या किया सेटिंग्स में, जबकि मैंने शुरू में बताया है। तो यार प्लेलिस्ट एक्सेस करके शुरू से प्लीज़ वीडियोस को देखें आप लोग, ज़्यादा फ़ायदा होगा आपका। मैं यहाँ पर क्या करूँगा, import Java dot util dot scanner, ठीक है। स्कैनर क्यों मैंने इंपोर्ट किया, क्योंकि मैं यूज़र डिफाइंड नंबर लेना चाहता हूँ। Int a is equal to, मैं सबसे पहले एक स्कैनर का ऑब्जेक्ट बनाता हूँ, scanner S C is equal to new scanner system dot in, और इसके बाद S C dot next int, ठीक है। और मैं यहाँ पर लिखूँगा कि साउट, और मैं यहाँ पर लिखूँगा ए is greater than eight, ठीक है। तो अगर ए एट से ग्रेटर होगा तो ये ट्रू रिटर्न करेगा, वरना फॉल्स रिटर्न करेगा, ठीक है। मैं राइट क्लिक करके रन करूंगा इसको। मान लो मैं 99 एंटर कर रहा हूँ तो ट्रू, लेकिन अगर मैं 3 एंटर करूँगा तो फॉल्स आएगा, क्योंकि ये गलत है, ठीक है, ये एक झूठ है, ये फॉल्स में वैल्यूएट होगा। तो इस तरह से मैं ये चेक कर सकता हूँ कि एक गिवन नंबर से यूज़र डिफाइंड नंबर बड़ा है या छोटा है, ठीक है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। Write the following expression in a Java program. इसको जावा प्रोग्राम में लिखने के लिए आपको क्या करना होगा, इसको जावा प्रोग्राम में लिखने के लिए आप लोगों को V star V minus U star U इस पूरे को ब्रैकेट में लगाकर two star A star S करना होगा, ठीक है। तो ये आप लोग इस तरह से कर सकते हो। बाय द वे एक बात मैं यहाँ पर आप लोगों को बताना चाहूँगा, जावा का कोर्स जो है मेरा, उसमें मैं यहाँ पर आपको जब बता रहा था ऑपरेटर्स की एसोसिएटिविटी और प्रेसिडेंस, तब यहाँ पर कहीं ना कहीं मैंने गलती करी थी जो कि यशराज सिंह बोपराय ने पकड़ी, और थैंक यू यशराज, आपने पकड़ी ये गलती। और मैंने क्या किया, इसको पिन कर दिया कमेंट को, क्योंकि यार मैंने एक ब्रैकेट लगाना भूल गया था यहाँ पर, और मैंने शायद टाइम स्टैम्प भी किसी ने लगाया है, टाइम स्टैम्प, हाँ ये देखो मैंने टाइम स्टैम्प लगाया था बाद में कि यार लोगों को पता चल जाए। तो यहाँ पर मैंने ब्रैकेट ना गलती से यहाँ लगा दिया था, B square minus four A C upon two A में ये ब्रैकेट यहाँ लगना चाहिए था, तो छोटी मोटी गलतियाँ हो जाती हैं। Back to the practice set, V star V minus U star U और पूरे में ब्रैकेट लगेगा, फिर divided by two star A star S. मैं चाहता हूँ कि इसका आंसर सब लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिखें, एक मिनट लगेगा बस, एक मिनट ज़्यादा बोल दिया, दस सेकेंड लगेंगे। सब लोग इसका कमेंट सेक्शन में लिखो। अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा है तो मुझे इससे दो बातें पता चलेंगी, एक तो वीडियो आप पूरे देख रहे हो, यहाँ तक देख रहे हो वीडियो आप, तो आप मुझे पता चलेगा कि वीडियो आगे तक देखते हो, और दूसरी बात आप लोग लिखोगे, इसको टाइप करोगे तो आपके दिमाग में बात बैठेगी, ठीक है। तो फोर्थ क्वेश्चन मैं सॉल्व नहीं कर रहा हूँ। फिफ्थ क्वेश्चन में क्या होगा, int x is equal to seven और int a is equal to ये पूरी वैल्यू है, तो seven multiply by forty nine कुछ वैल्यू आएगी जो कि सात से डिवाइड होकर फोर्टी नाइन ही आएगी। फिर फोर्टी नाइन के बाद सेवन डिवाइडेड बाय फाइव क्या आएगा, sorry thirty five divide by seven क्या आएगा, फाइव आएगा। तो ये फाइव हो गया, ये फोर्टी नाइन हो गया और ये फिफ्टी फोर आ जाएगी वैल्यू, ठीक है। तो वैल्यू ऑफ ए फिफ्टी फोर हो जाएगी, ठीक है। आप चाहो तो इसको साउट भी कर सकते हो, मैं इसी प्रोग्राम में करके दिखा देता हूँ इसको। I just don't want to create a lot of programs क्योंकि ये चीज़ बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है। Seven multiply by forty nine divide by seven किया मैंने, और उसके बाद मैंने plus thirty five divided by seven किया, और इसको मैं रन करता हूँ, और क्योंकि मैंने स्कैनर दिया था इसलिए कुछ वैल्यू आ रही थी, तो 54 देखो यहाँ पर आ गया, ठीक है। तो 54 यहाँ पर वैल्यू आ गई। तो ये था हमारा प्रैक्टिस सेट चैप्टर टू का। आई होप कि आपको पसंद आया होगा और आप लोगों ने एंजॉय किया होगा। अगर आप लोगों को मज़ा आ रहा है वीडियोस को देखने में तो यार लाइक करते रहो। नीचे के वीडियोस में लाइक्स बहुत कम है, तो इफ़ पॉसिबल अगर आप लोग नीचे के वीडियोस को लाइक कर देते हो तो it would mean a lot to me. अभी के लिए इस वीडियो में इतने ही है। सब लोग प्लेलिस्ट एक्सेस ज़रूर कर लेना और इस वीडियो को लाइक भी यार ज़रूर कर देना। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.